यहां पर हमने प्राइस डिटर्मिनेशन की कुछ डायग्राम करें तो जिनको मैं हेलिकॉप्टर डायग्राम कहता हूं जिसमें डिमाड और सप्लाई या तो दोनो इंक्रीज हो रही थे आज मैं आपको अगेशन बता हूं जिसमें रिवर्स है ठीक है, सबसे पहले डिमाड अब सप्लाई दोनो हमारे हर डायग्राम में डिमाड सप्लाई चले भी कि अब एक बार हम कि डायक डिमांड को गिरा देते हैं तो सप्लाइब को बढ़ा देते हैं और यहां वाली कंडिशन में इसके अपोजिट अब इसके अंदर हमने रिलेशन कैसा रखना है पहली बार यह बरावर एक बार यह बड़ी और एक बार सप्लाइब जादा यहां पर भी सेम एक बार सप्लाइब एक बार दिमांड एक बार बरावर अब आपने ध्यान के रखना है जो चीज ज़्यादा बड़ी है उसका गैप ज्यादा दिखाना है जो छोटी है उसका चोटा दिखाना है नया एकुलीबियम प्राइस और नई एकुलीबियम क्वान्टिटी खुद बखुद आपको नजर आ जाएगी सबसे पहला डाइग कि इतना बना हुआ है आई होप विजबल रहे है आपको कि एक बार मैं जरे चेक करता हूं उसको फिर मैं आगे कॉंटिनु करता हूं कि यहां पर शेड आ रहा है वह आपको दिकत नहीं करें हमारा में जो इफेक्ट दिखना है वह यहां दिखना है कि दिमांड को दिनाने के लिए हमने लेफ्ट वर्ड दिखा दिया और सप्लाई को क्या करना है बढ़ाना है तो रइझ मश्ट कि अज़ा पर में दिमांड और नई सप्लाई जहां पर यह दोनों मैच कर रहे हैं वहां पर हमने ने यह इकुलीब्यें प्राइस और नई इकुलीब्यें क्वांटिटी धूंनी है है कि यह मैच करें तो यहां पर मैंने देखा प्राइस को मेरा गिर गया क्वांटिटी पर कोई फरत नहीं पड़ा देखो क्वांटिटी सेंग इसी पर गिये पहला क्लियर सेकिंड बनाते इसको बड़ा बना सकते हैं अब हमने डिमांड को गिराना है ज्यादा तो डिमांड को लेफ्ट वर्ड एक बड़े गयाप के साथ हम बनाएंगे सप्लाई को बढ़ाना है छोटे गयाप के साथ कट्रेंब आज अब यहां दोंने कर्व मैक्स करनेया वहां से अमने निकाला कि प्राइस तो हमें दीखा ब्राइस गिर गया है क्वांटीटी भी गिर गई है पहले डाइग्राम में देखा था, quantity same थी, यहां हमें देखा quantity गिर गई है, थर्ड देखते हैं, यह हमारा basic डाइग्राम, अब इसके अंदर demand को गिराना है, थोड़ा सा कम, supply को बढ़ाना है ज्यादा, यह यहां पर match करें, price गिर गया, और quantity बढ़ देखा, अगर आपके डाइग्राम के अंदर gap बिल्कुल ठीख है, जो कम गिर रहा है या बढ़ रहा है, उसका gap कम दिखाना है, जो ज़्यादा बढ़ गिर रहा है या बढ़ रहा है उसको gap पुड़ा ज़्यादा दिखा दो, तो relation अपने आप आपके सामने आ जाएगा, याद करने की ज़रूर नहीं पड़ेगा, यह clear हो? अब तीनों में देखें क्या हो रहा है, एक चीज़़ कॉमन है, प्राइस गिर रहा है, क्योंकि डिमांड गिर रही है। तो यह अब हमें डिमाड को बढ़ाना है और जितने सप्लाई गिरे गिए उसके बराबर तो दोनों को दिखाते हैं पहले डिमाड बढ़ाएंगे बिमाड को मैंने रैट वर्ड बनाया क्योंकि बढ़ना है शारवा नी गिरना है तो लेफट वर्ड जहां इक दोर टच होते हैं वहां से निकला निया एकुलिब्रियम प्राइस और नएकुलिब्रियम क्वांटिटी तो यहां क्या दिख रहा है प्राइस इंक्रीज हो गया क्वांटिटी पर कोई फर्द नहीं पड़ा वो सेम है प्राइस इंक्रीज हो गया तेकिन नेक्स्ट दिमांड को बढ़ाना है और ज्यादा बढ़ाना है तोड़ा गिराना है मैंने बड़े गैप से दिमांड को बढ़ाया और सप्लाइब गिराया छोटे गैप से जहाँ कच हो रहे हैं वहां पर हमने नेए प्राइस निकाला नई कौणाटंटेटी निकाली हैं तो तो मुझे यहां क्या दिखा प्राइस मे इन्क्रीज्ग उँआ क्वांटिटी भी मेरी इंक्रीज हुई ठीक है डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गए थी सप्लाई गिर गए थी बलकि तो मेरा प्राइस बढ़ गया और क्योंकि डिमांड बढ़ी थी तो मुझे ज़्यादा समान खरीदना है एक्षिलिए सिर्फ आपको और मेरा काम नही कि डिमांड बढ़ी लेकिन थोड़ी सप्लाई गिरी जादा डिमांड को बढ़ाएंगे कि सप्लाई को घराएंगे बड़े गया के साथ नया एक्विलिब्रियम प्राइज और क्वांटिटी ढूंडेंगे को यहां हुगे नजर आ रहा है प्राइज तो बढ़ रहे है और कॉंटिटी गिर रही है उतिन तीनी सिचुवेशन में ठेक्श का मोरई आडर एक्वाट Васएं कि-श सब्से चलेंग यही différents इसके इलावा कुछ और डाइग्राउंज होते हैं जो special cases करे जाते हैं उनमें क्या होता है price और demand और supply इन मेंसे किसी एक को या तो inelastic perfect inelastic कर दिया जाएगा या फिर elastic perfect elastic ठीक है अगर perfect inelastic होगा तो vertical line बन जाएगी अगर perfect तो horizontal line बन जाएगी और दूसरा जो कर्व है वो सिर्फ अपनी शकल दिखाएगा तो सिर्फ reaction दिखेगा उस दूसरे करेंगे अभी आप इंगो नोन कर सकते हैं repeat बात देख सकते हैं doubts आए question आए आप लीज मेंसे बात कर सकते हैं मुझे WhatsApp कर सकते हैं मुझे email कर सकते हैं right thank you very much take care कर सकते हैं